हाय गाइस, आप सबका Devriz Healthcare में आपका स्वागत है। तो आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ hyperpigmentation से रिलेटेड बहुत अच्छे टॉपिक्स कि हम hyperpigmentation से कैसे बच सकते हैं और hyperpigmentation के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। वीडियो के लिए आपको मेरा चैनल लाइक करना होगा ताकि आपको सबसे पहले मेरी नोटिफिकेशन दिख जाए कि आज मैडम किस बारे में बताने जा रही हैं, स्किन से रिलेटेड, हेयर से रिलेटेड या फिर अदर प्रॉब्लम्स, यानी कि स्किन में बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए आपको बने रहना होगा मेरे साथ। आजकल की इस भाग दौड़ वाली लाइफ में ना सबको रिलैक्स होने की ज़रूरत है। इस तरीके से हमारी स्किन भी रिलैक्स होना चाहती है, लेकिन हम उसको मौका ही नहीं देते हैं कि वो रिलैक्स हो सके, क्योंकि धूप की, धूप से बचने के लिए हम इतनी तरीके की चीज़ें लगाते हैं ना कि जिससे हमारी स्किन बच सके, लेकिन लोग इतना बिजी हो गए हैं कि समझ में ही नहीं आता है कि क्या चीज़ हमारी स्किन के लिए अच्छा है, क्या चीज़ बुरा है। जो मर्जी आई वो लगा लिया फेस पे, उनको पता ही नहीं है कि वो नुकसान दे सकता है, क्योंकि इतना प्रोडक्ट यूज़ कर लेते हैं ना, अंधाधुंध प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से हमारी स्किन धीरे धीरे बिल्कुल लूज़ हो जाती है, एकदम से डैमेज होने लगती है और बिल्कुल डल हो जाती है, जिसके वजह से हमारे अगर pigmentation भी नहीं होती है ना, तो अगर हमारी स्किन डल होती है तो वो फेस ना बहुत बेकार लगने लगता है। और इतना कुछ लगाने के बाद भी फिर भी ये हमारा पीछा नहीं छोड़ती है, चाहे वो डार्क सर्कल हो, चाहे वो pigmentation हो, चाहे वो एक्ने स्पॉट हो या फेस पे एक्ने स्कार्स हो, यानी कि किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो, क्योंकि हम इतना केयर कर लेते हैं, उसको हम केयर नहीं बोल सकते, उसको हम केयर नहीं बोल सकते, उसको बोल सकते हैं बेवकूफ़ी। कुछ भी प्रोडक्ट उठा के लगा लिया वो हमारी बेवकूफ़ी होती है, जिसकी वजह से अगर प्रॉब्लम नहीं भी है ना तो वो प्रॉब्लम हो जाती है। जैसे किसी के चेहरे पे आपको काले धब्बे दिखते होंगे, किसी को हल्के दिखते होंगे, किसी को बहुत डार्क और किसी को बहुत ही ज़्यादा फुल फेस पे एकदम डीप दिखते होंगे, उसी को हम hyperpigmentation बोलते हैं। इससे कोई हमारी सेहत पे असर नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी ये दिखने में बहुत गंदे लगते हैं, बहुत बेकार लग, बेकार लगते हैं और अनकंफर्टेबल फील करवाते हैं। क्योंकि देखिए मेन रीज़न मैं एक ये भी बोल सकती हूँ कि हमारी लाइफस्टाइल बहुत चेंज हो गई है। पहले जैसा हम जैसे रहते थे वैसा अब नहीं रहते हैं, जैसे पहले खाते पीते थे वैसा अब नहीं खाते हैं। जितना ध्यान हम अपनी सेहत पे पहले देते थे खाने पीने को लेके कि ये चीज़ अच्छी खानी है नहीं खानी है, अब ऐसा कुछ नहीं। अब मोस्टली बाहर का खाना, कि बाहर का खाना इतना हो जाता है ना, लाइफस्टाइल ही हमारी इतनी चेंज हो गई है, जो मन करता है बाहर दिखता है बस खाने का मन करने लगता है। वो सारी चीज़ें भी हमारी चेंजेस, हमारी जब ये सारी चीज़ें हमारी लाइफ में चेंजेस लाती है ना, तो उसकी वजह से भी हमारी प्रॉब्लम बढ़ती है। नींद पूरी नहीं होना, इतना भाग दौड़ वाली लाइफ हो गई है ना कि लोगों को नींद पूरी भी नहीं होने देते, क्योंकि ऑफिस वाला बंदा यार नींद पूरी कर लेगा या फिर ऑफिस जाएगा। हाँ, नींद पूरी करने के लिए आपको जल्दी सोना होगा, जल्दी सो, सोने के लिए आपको रिलैक्स करना होगा। रिलैक्स जब आप हो जाएंगे तो जाहिर सी बात है आपको नींद भी अच्छी आने लगेगी, आप जल्दी उठेंगे, टाइम से उठेंगे, अपने ऑफिस जाएंगे, अपने फेस पे भी ध्यान देंगे। आपके फेस पे ध्यान देंगे तो जाहिर सी बात है आप अच्छे लगेंगे। आप कुछ प्रॉब्लम को ठीक भी कर सकते हैं। आपके फेस पे अगर दाग धब्बे ज़्यादा हो रहे हैं तो आपको तो जाहिर सी बात है थोड़ा रिलैक्स करना ही होगा। जैसे हम अपनी बॉडी को रिलैक्स करते हैं, फेस को भी रिलैक्स करना उतना ही ज़रूरी है।
तो इन सब चीज़ों को देखते हुए Devriz Healthcare यानी कि देवरीज मैं आपके लिए लाई हूँ hyperpigmentation की किट, जिसमें है आपका serum, night cream, day cream, face wash, sunscreen. ये सारी चीज़ें hyperpigmentation को ख़त्म करती हैं। मैं एक चीज़ और बोलना चाहती हूँ, अगर आपको कम लाइट pigmentation यानी कि कम है तो आप चार प्रोडक्ट यूज़ कर सकती हैं, बट आपको hyperpigmentation है, बहुत ज़्यादा है, बहुत साल से है, तो आप पांचों प्रोडक्ट यूज़ कर सकती हैं। आप पांचों प्रोडक्ट यूज़ कर सकती हैं रूटीन से, टाइम से। बहुत बेस्ट प्रोडक्ट हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट हैं, कोई हार्ड केमिकल नहीं है, हार्श केमिकल नहीं है जो आपकी स्किन को नुकसान पहुंचाएगा। आपकी स्किन को, आपकी स्किन जैसी है ना नॉर्मल वैसी ही रहेगी उसको छोड़ने के बाद भी और उसको लगाने के टाइम भी। फेस वॉश की बात करूंगी, ये आपको फेस वॉश मतलब करना ज़रूरी होता है क्योंकि वो हमारी डस्ट को बाहर निकालता है। इसमें एंटी प्रॉपर्टीज़, इसमें एंटी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारी स्किन में जाके एक नेचुरल वर्क करती हैं, हमारी pigmentation पे रिमूव करती हैं, हमारी डलनेस को ख़त्म करती हैं। इसमें एंटी बैक्टीरिया भी है जो आपके कीटाणुओं को ख़त्म करता है फेस के, जिसकी वजह से हम दिन भर हाथ लगाते हैं और हाथ की वजह से हमारे फेस पे वो कीटाणु चला जाता है जो हमें नहीं दिखता है, उसको रिमूव करता है। तो फेस वॉश इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि फिर सीरम लगाना है तो सीरम हमारे क्या करता है, डीप pigmentation पे जाके वर्क करता है, नरिश करता है स्किन को अंदर जाके, जिससे कि हमारी pigmentation जल्द से जल्द ख़त्म होने के लिए रेडी हो जाए। वो क्या करता है, सीरम अंदर जाता है, अंदर जाने के बाद वो अपना काम करना शुरू कर देता है कर देता है आपके स्किन को मॉइस्चराइज भी रखेगा ये देवरीज वाला सीरम, और आपकी hyperpigmentation को कम करते करते धीरे धीरे वो बिल्कुल ख़त्म कर देगा। ठीक है, इसके बाद हमको फिर क्या लगाना होता है, सनस्क्रीन। तो सनस्क्रीन जाहिर सी बात है आपको यूवी लाइट प्रोटेक्शन देगी, आपको आपको ब्लू लाइट प्रोटेक्शन देगी। जैसे कि मैं अभी आपसे बात कर रही हूँ तो फ़ोन की लाइट मेरे ऊपर ही है, तो ये लाइट मेरे को प्रोटेक्ट करके रखी बिकॉज मैंने सनस्क्रीन लगा रखा है, तो मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मेरे ऊपर कितनी भी लाइटें डाल दो मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा बिकॉज मैंने अपनी स्किन को सनस्क्रीन से कवर कर दिया है। तो इसलिए सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, चाहे आप घर पे रहिएगा या आप बाहर रहिएगा, सनस्क्रीन मस्ट है। अब रही नाइट क्रीम की बात, तो नाइट क्रीम को हमको लगाना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि वो रिपेयर करती है। आप सारा दिन भाग दौड़ करते हैं, सारा दिन इतना काम करते हैं, सोचते हैं, इधर उधर जाते हैं, डस्ट में भी जाते हैं, गंदगी में भी जाते हैं, वो रात को अपना काम अच्छे से करती है। अपनी आपकी स्किन में जब वो लग जाती है प्रॉपर तरीके से, आप उसको लगा के सो जाइएगा, उसको लगा के कुछ काम नहीं करना है, बस उसको अपना काम करने दीजिएगा, वो अपना काम करेगी, आपकी स्किन को अच्छा करेगी, लेकिन टाइम लगेगा धीरे धीरे। जैसे कि हमारी सारी प्रॉब्लम आती है ना, उसी तरीके से जाने में भी इतना टाइम लग जाता है। और इन सबको इन सब प्रोडक्ट को यूज़ करने से कुछ ही दिनों में, कुछ ही दिनों का मतलब होता है कुछ महीनों में आपका स्किन बहुत अच्छा होने लगेगा। धीरे धीरे आपके चेहरे की चमक वापस आने लगेगी, जो आपके केमिकल स्टेरॉयड प्रोडक्ट से ख़त्म हो चुकी थी वो धीरे धीरे वापस आने लगेगी। जब वो वापस आएगी तो आपके जो स्किन में है वो मिनरल्स होंगे, विटामिन्स आ जाएंगे, तो जाहिर सी बात है आपकी स्किन से प्रॉब्लम धीरे धीरे वो कट हो जाएगी। इसके लिए ये चारों प्रोडक्ट या पांचों प्रोडक्ट आपको रेगुलर यूज़ करना है।
बिना सोचे समझे। और हाँ, निगेटिविटी हटा के आपको ये सारे प्रोडक्ट यूज़ करना है, पॉजिटिव होके सोचना है, पॉजिटिव होके प्रोडक्ट लगाना है। कोई भी चीज़ अगर हम पॉजिटिव होके करते हैं ना, वो कामयाब होती है, चाहे वो आपकी लाइफस्टाइल की चीज़ें हों, चाहे आपकी स्किन से रिलेटेड हो या आपके किसी भी वर्क से रिलेटेड हो, हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। इसलिए स्किन के बारे में भी पॉजिटिव सोचिएगा, निगेटिविटी को बिल्कुल बाहर निकाल दो। अच्छा होना है, ठीक होना है, मेहनत हर काम में है। आप जब जॉब करती है उसमें मेहनत करना पड़ता है, तब आपको आपको सैलरी मिलती है, तो जाहिर सी बात है आपकी स्किन का मामला है, आपको मेहनत करना होगा, इस पर थोड़ा सा काम करना होगा, ज़्यादा काम नहीं होता है इसमें स्किन में लगाने के लिए। आपको बस ये प्रॉपर तरीके से रूटीन फॉलो करने होंगे। अच्छा खान पान पे ध्यान दीजिएगा, पानी तो बस सर्दी हो गर्मी हो एकदम पीते रहो बस। खाना पान खाना आपका जो खाना पीना है उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आपको डाइट वाला भी डाइट दे देगा लेकिन वो आपके घर आके नहीं देखेगा आप क्या खा रहे हैं क्या नहीं खा रहे हैं। तो बाहर की चीज़ों से बचिएगा, अच्छा खाना खाइएगा, स्माइल जितना हो सके करिएगा, कोशिश कीजिएगा। मैं कुछ भी वीडियो में ऐसी आप वीडियो वगैरह ऐसा कुछ देखा कीजिए जिससे कि आपको हंसी आए, आपके फेस पे स्माइल आए। उससे क्या होगा कि आपके चेहरे पर ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ेगा, आपकी स्किन अच्छी भी होगी और आपकी pigmentation ख़त्म हो जाएगी। तो ये सारे प्रोडक्ट लेने के लिए या इससे रिलेटेड कुछ भी बात करने के लिए आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर सकती हैं। व्हाट्सअप नंबर मैं इसके डिस्क्रिप्शन में भी लिखती हूँ, आप डिस्क्रिप्शन प्लीज़ ज़रूर चेक कीजिएगा और मैं स्क्रीन पे भी व्हाट्सअप नंबर ऐड कर दूँगी, आप व्हाट्सअप मैसेज कर कर दीजिएगा और अपनी स्किन को अच्छा कीजिएगा। स्टेरॉइड केमिकल से बचिएगा, हंसी खुशी रहेगा, बिकॉज इतना केमिकल आजकल मार्केट में है कि आपको भी समझ नहीं आएगा। तो मैं यहाँ पे बैठी हूँ बताने के लिए, आप मुझसे कुछ भी पूछ सकते हैं। Thank you.